हाय फ्रेंड्स, मैं Vkchitrangan और मैं आपका आपके ही चैनल Vkchitrangan में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पीले कनेर के पुष्प के साथ एक हिरन को बना करके और आलेखन को कंप्लीट करेंगे। जैसे कि कल वाले वीडियो में हमने हिरन का सॉरी पीले कनेर का पुष्प बनाकर सिखाया था, बनाना सिखाया था और उसको हमने आज अपलोड किया है। आज है आपकी सात तारीख, सात नवंबर में हमने उसको अपलोड किया है वीडियो को। और जो वीडियो आज हम शूट कर रहे हैं सात नवंबर को, इसको हम कल आप तक पहुंचाएंगे, अपलोड करेंगे। और इसलिए बहुत ही आसान तरीके से हमने इस वीडियो को आपको सिखाया है, इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान से इसको देखना और सीखने का प्रयास करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना है, एक हिरन बनाना है। तो हिरन बनाने के लिए हमको क्या करना है, सिंपल सा यहाँ पर एक सर्कल बनाना है इस प्रकार से। और सर्कल बना करके एक छोटा सा सर्कल यहाँ पे हम बनाएंगे, ठीक है। और सर्कल, दोनों सर्कल आपके बन गए हैं। यहाँ पर इसमें हम कान बनाएंगे इसके इस प्रकार से। थोड़ा सा इसके कान लंबे और पतले होते हैं, तो इस प्रकार से हम इसके कान को बनाएंगे। यहाँ पर हम इसके दूसरे को कान को बनाएंगे इस प्रकार से। इसे डबल रहेगा, ये सिंगल रहेगा आपका। इसको क्या करना है, इस प्रकार से हमको लेके जाना है और इसको थोड़ा सा ऐसे बनाना है, ठीक है। इस प्रकार से इसको मोड़ना है और इसको ऐसे लेके आना है नीचे की तरफ और ऐसे ले जा कर के इसको पतला लेकर के आना है, यहाँ पर ऐसे मिला देना है। इसको थोड़ा सा यहाँ से हम पतला ही लेके आएंगे और ऐसे मिला देंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, इस प्रकार से इसकी आँख को बनाएंगे और यहाँ पर ये जो भाग है आपका, इसको ब्लैक कर देंगे, तो ये नोज का पार्ट इसका हो जाएगा। फिर क्या करना है, इस वाली लाइन से आधारित नीचे हम लाइन लेके आएंगे सीधा ऐसे, ठीक है। और यहाँ से हम इसका जे टाइप पार्ट को बनाएंगे, ठीक है। थोड़ा जे टाइप रहेगा ये, और यहाँ से ऐसे बना देंगे। इस वाले पार्ट को हम ऐसे ही नीचे से गोल करके ले जाएंगे, ठीक है, और सीधा ले जाएंगे ऐसे, और इस प्रकार से हम इस प्रकार से लेके आएंगे और इसको ऐसे पूंछ यहाँ से हम बना देंगे इसकी, एस टाइप में इसको मोड़ेंगे और इस प्रकार से हम इसकी पूंछ को बनाएंगे। ये हमारा ऊपर का पार्ट बन गया। अब इसके हमें पैरों को बनाना है, ठीक है। तो इस पैरों को हम अपने इस हिसाब से बनाएंगे, जैसे कि हमारा आकार है उस हिसाब से इसको हम पैरों को बनाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से इसके पैरों को हम नीचे लेके आते हैं यहाँ पर और इसको इस प्रकार से ला करके हम ऐसे कंप्लीट कर लेंगे और इसको ऐसे ला करके यहाँ से ऐसे छोड़ देंगे। ये हमारा एक पैर बन गया। इसका दूसरा वाला पैर हम यहाँ से बनाएंगे, ठीक है। और सिंपल सा हम इसी को ऐसे ही लेके आएंगे और कुछ चीज़ें छिपा के बनाइए तो थोड़ा सा आसानी रहती है बनाने में, ठीक है। तो ऐसे इसका हम दूसरा पैर आगे का बना देंगे। ये हो गया, दोनों आगे के पैर बन गए हैं। इस वाले पार्ट को हम नीचे ले, ऐसे ले जाएंगे, ठीक है। और यहाँ से हम पीछे के पैर इसके बनाएंगे, ठीक है। तो पीछे वाले पैर बनाने के लिए हमको क्या करना है, इस प्रकार से इसको लेके आना है, ठीक है। और इसको इस प्रकार से नीचे लेके आएंगे और इस प्रकार से मोड़ करके यहाँ से हल्का सा मोड़ेंगे और इसको ऐसे ला करके ऊपर की तरफ ले जा करके ऐसे मिला देंगे, ठीक है। तो इसका ये पीछे का पैर भी हमारा आसानी से बन गया। और एक पैर और इसमें बनेगा क्योंकि तीन बने बने हैं पैर। तो ये भी बहुत ही आसान तरीके से हमको यहाँ से बना लेना है। इस प्रकार से लेके आएंगे और इस प्रकार से लेके आएंगे, यहाँ पर ऐसे मोड़ करके और इसको यहाँ से ऐसे मिला देंगे। तो ये हमारे इसके पैर बन गए और ये हमारा हिरन का पार्ट बन गया। यहाँ का थोड़ा सा हमें नीचा लग रहा है, कम लग रहा है पार्ट, तो इसको हम ऐसे ऊपर और बढ़ा देंगे थोड़ा सा, जिससे कि हमारा हिरन और भी खूबसूरत हमको लगेगा इस प्रकार से। अब जो इसमें सर्कल हमने बना रखे थे उनको हम साफ कर देंगे यहाँ पर इस प्रकार से। अब जो हमने लाइनें, सिंगल लाइनें खींच रखी थी उनको हम एक बार में ड्रॉ कर लेंगे। ये रफली लाइनें हमने बनाई थी कि हाँ हाँ अच्छी लगेंगी या नहीं लगेंगी, तो ये बनाने के बाद हमको पता चला है सही लग रही हैं, तो इसको हमने क्लियर कर लिया। यहाँ पर भी सर्कल थोड़ा सा दिख रहा है, इसको हम साफ़ कर लेंगे और इसको भी हम इस प्रकार से सिंगल लाइन में कन्वर्ट कर देंगे। इसको यहाँ से ला करके ऐसे मिला देंगे। अब क्या करना है, इसमें इस प्रकार से हम कुछ धारियाँ बना देंगे। इसकी चित्ती जो पड़ी रहती हैं गोल गोल, आपने आलेखन में काफ़ी देखा होगा इस प्रकार से। तो इस प्रकार से हमारा हिरन बन करके कंप्लीट हो गया है। और अब बात आती है हाँ फ्लावर्स की। तो हमने आपको बताया था कि कनेर के पुष्प पर रहेगा आधारित, जो कि हम कल बन हम हमने बनवाया था उसी पे। तो कल वाला वीडियो हम डिस्क्रिप्शन में दे दे देंगे, तो वहाँ से आप देख सकते हैं उस वीडियो को कि सॉरी कनेर के फूल को कैसे बन, बनाना बताया गया है। यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर आपको इस प्रकार से, ठीक है, एक त्रिभुज बनाना है, लाइट लाइट, और इसी त्रिभुज में हम आ, कनेर के पुष्प को फिट करेंगे। इतनी ही दूरी में हमारा पुष्प बन जाएगा। और यहाँ पर हमको क्या करना है, एक कली बनानी है कनेर की पुष्प की। ऐसे ही सेम हमको नीचे से लेके आना है, इसका डंठल यहाँ से बना देना है और यहाँ से सेम ऐसे ही हम लेके आएंगे और नीचे इधर हमको इस पे एक त्रिभुज नीचे की तरफ बनाएंगे यहाँ पर, ठीक है। दोनों साइड में हमको एक ही फ्लावर बनाना है कनेर का, और इसको लेके आएंगे तो यहाँ पर एक कली रहेगी, ठीक है। अब ये वाला ये लाइन जो है ये यहाँ से आ जाएगी, ये ऐसे हमने एक ढांचा बना लिया। यहाँ पर कनेर का पुष्प रहेगा, यहाँ रहेगा, एक कली यहाँ रहेगी, एक कली यहाँ पर रहेगी। अब इसमें पत्तियाँ बनानी है, डिजाइन बनानी है तो हम बाद में बना लेंगे, पहले हम कली और पुष्प बना लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस एक सी टाइप लाइन बनानी है और फिर इसका आधार बनाना है। लाइन टू लाइन जैसे हम कंप्लीट कर रहे हैं वैसे ही step by step आप भी कंप्लीट कर लेना। बहुत ही आसान तरीके से बनाया गया है। हमने बहुत सारी यूट्यूब पर वीडियो देखी हैं, हमें नहीं लग रहा है कि आज तक किसी ने इससे बेहतर बताया है आपको, ठीक है। इस प्रकार से आप बीच में एक सिंपल सा डब्ल्यू बना देना, ठीक है, आराम से आपका फल फ्लावर बन जाएगा। फिर इसमें क्या करना है, बीचों बीच में इस प्रकार से राउंड करके इसको ऐसे मिला देना है और इसको यहाँ से ऐसे मिला देना है और इसको भी ऐसे ही ला के मिला देना है। तीन पंखुड़ियाँ बन गई हैं, दो और बना दीजिए, पांच हो जाएंगी इस प्रकार से। अब क्या करना है, इस फ्लावर को कंप्लीट करेंगे। सेम जैसे आपने उधर कंप्लीट किया है वैसे ही इस फ्लावर को भी आप कंप्लीट कर लीजिए। ऐसे इसका कुछ आधार बनाइए और इसको ला करके ऐसे छोड़िए और इसको ऐसे ले जा करके थोड़ा सा ऐसे छोड़ दीजिए, ठीक है। और इसमें हमने बताया था डब्ल्यू का शेप, तो सेम आप डब्ल्यू बना दीजिए इस प्रकार से और इस प्रकार से ला करके इसमें पंखुड़ियाँ बना दीजिए जैसे उधर हमने बनाई हैं सेम। और यहाँ पर दो पंखुड़ियाँ और बना दीजिए तो ये भी आपका फ्लावर बन गया। ऐसे ही सेम यहाँ पर हम इस कली को कंप्लीट करेंगे जैसे कि कल हमने किया था। तो सबसे पहले हम इसमें आधार बना लेंगे और इस प्रकार से इसको छोड़ देंगे। ऐसे ही हम इसको ला करके और ऐसे मिला देंगे तो हमारी कली बन जाएगी, ठीक है।
ऐसे ही यहाँ पर भी हमको क्या करना है, एक सी टाइप लाइन और यहाँ पर इस प्रकार से एक you type line कह सकते हो और इसके अंदर एक डब्ल्यू बना देना है बस, ठीक है। और इसको यहाँ से इस प्रकार से ला करके यहाँ पर मिला देना है। तो हमारी एक कलियाँ बन गई, फ्लावर बन गए। अब इसमें हमको डिजाइन बनानी है, ठीक है। तो डिजाइन कैसे बनाएंगे ये देखिए, पत्तियाँ पहले बना लेते हैं क्योंकि पत्ती भी आवश्यक होती हैं। तो इसमें पत्ती हम थोड़ी सी मुड़ी हुई बनाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम एक पत्ती बनाएंगे और इसको इस प्रकार से ला करके और यहाँ से हम ऐसे मिला देंगे, ठीक है। और इसको ऐसे ला के मिला देंगे, ठीक। और इसको ऐसे यहाँ से और इसको यहाँ से, तो ये मुड़ी हुई पत्ती बहुत ही आसान तरीके से बन गई। अब प्रत्येक, अब यहाँ पर एक बनाई तो फ्लावर यहाँ पर भी एक हम सेम ऐसे ही बना लेंगे। इसको ऐसे लेके आइए और ऐसे ला करके यहाँ से छोड़ दीजिए। इसको ऐसे राउंड करेंगे और यहाँ से ला करके इसको छोड़ेंगे और इसको इस प्रकार से ला करके यहाँ से छोड़ेंगे। तो क्या करेंगे, इसको सीधी सी लाइन इसमें डालेंगे और सीधी सी लाइन इसमें डाल देंगे। फिर क्या करना है, इसमें इस प्रकार से सिराएँ बना देनी। देखिए चीज़ें जब हम करते नहीं हैं तो देखने से हमको थोड़ा सा कठिन लगती हैं, लेकिन जब हम उनको करने बैठते हैं और एक दो बार प्रैक्टिस करते हैं तो काफ़ी बेहतर लगने लगती हैं, आसान लगने लगती हैं। अब क्या इसमें रह गया है, पत्तियां दो बन गई हैं, शाखाएँ वाली अब कंप्लीट कर लेते हैं क्योंकि इसको भी कंप्लीट करना ज़रूरी है। तो ये शाखाएं देखो थोड़ी सी पतली बनाया करो, आप लोग बहुत मोटी बनाते हो, बेहतर नहीं लगती हैं। और अगर एक शाखा जितनी मोटी है उतनी सभी शाखाएं बनाया करो। अब यहाँ पर हमने दो फ्लावर के ऊपर मुड़ी हुई पत्तियाँ बनाई हैं, तो कली के ऊपर यहाँ पर पार्ट में हम सीधी पत्तियाँ एक एक से एक सीधी पत्ती बनाएंगे। ये बाहर की तरफ है तो इसको हम अंदर की तरफ बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से इस प्रकार से आप सिंपल सी सीधी पत्तियाँ बना दीजिए, ठीक है। और इसको बीचों बीच में एक लाइन डालिए और यहाँ पर इस प्रकार सिराएँ बना दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर बनाई है कली से, तो कली से यहाँ पर भी अंदर की तरफ आप एक पत्ती बना लीजिए। ये ज़रूर ध्यान दें कि हमने उधर अंदर की तरफ बनाया है या बाहर की तरफ बनाया है। डिजाइन में बहुत ज़्यादा अलग से लाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, एक चीज़ को आप कंप्लीट कीजिए वही इधर बना दीजिए, ठीक है। लेकिन थोड़ी सी हमने विपरीत बनाई है, जैसे हमने बनाया सेम वैसे ही बनाइएगा तो आपका आलेखन और भी बेहतर लगेगा। जैसे यहाँ हमने शाखा को कंप्लीट किया था वैसे ही हम इसको भी कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर इस प्रकार से हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे ही इधर वाली शाखा को भी हम कंप्लीट कर लेंगे तो और भी आलेखन हमारा बेहतर हो जाएगा।
इस प्रकार से। और यहाँ पर भी हम इसको ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए इसमें पत्तियाँ चार बन चुकी हैं, दो फूल बन चुके हैं, दो कलियाँ बन चुकी हैं। तो हमारे हिसाब से कि आ, हमको और अधिक इसमें पत्तियाँ ना बनाकर इसमें कुछ डिजाइन डालनी चाहिए पहले, और जब डिजाइन हमारी बन जाएंगी तब हम पत्तियाँ बाद में डालेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आप डिजाइन डालिए, इसमें कुछ इस प्रकार से इसमें ला करके एक पत्ती बना दीजिए। अब ये फ्लावर के ऊपर यहाँ पर आपने बनाई है तो ये बाहर की तरफ बनी हुई है, ठीक है, ये अंदर की तरफ थी, ये भी अंदर की तरफ थी। यहाँ पर आप इसमें, इसमें भी एक इस प्रकार से पत्ती बना दें, जैसे कि यहाँ बनाई है सेम वैसे ही यहाँ पर। हमको कुछ भी अलग से नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ से लेके आएंगे और इस प्रकार से हम एक डिज़ाइन डालेंगे इसमें, ऐसे एक सी टाइप लाइन बनेगी, थोड़ा सा पत्ती की जगह नहीं बनाना है, और इसको ऐसे गोल करके और ऐसे ले जा करके यहाँ से मिला देना है। मतलब बहुत ही बेहतर डिज़ाइन हम आपको बता रहे हैं, जो आपको हाई स्कूल बोर्ड परीक्षा में 2024-25 की जो परीक्षा होने वाली है अभी, उसमें आपको बेहतर मार्क्स दिलाएगी ये। फिर या क्या करना है, यहाँ से लेके आना है और इसको ऐसे ही गोल करके जैसे आपने उधर बनाया था सेम वैसे ही यहाँ पर बना देना है, जैसे वहाँ पर बना है सेम वैसे ही यहाँ पर बनाना है। थोड़ा बहुत अंतर 19-20 का चलेगा, लेकिन अगर आप 50-50 कर देंगे तो बेकार लगेगा। फिर क्या है, अब जहाँ जहाँ हमें चीज़ें रिक्त मिल रही हैं वहाँ वहाँ हमको डिज़ाइंस में करनी है। यहाँ पर हमको देखो ज़्यादा स्पेस मिल रहा है तो इसको कुछ इस प्रकार से ला करके और एक इस प्रकार से हम यहाँ पर पत्ती बनाएंगे, ठीक है, इस प्रकार से। ऐसे ही यहाँ पर हमको बनाना है तो इसको हम ऐसे गोल करके ले जाएंगे और इसको ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, और यहाँ से इसको ऐसे मिला देना है, ठीक है। तो सेम पत्तियां हमको मिल गई। ऐसे ही हम दोनों तरफ का साथ में कंप्लीट करते हुए चलेंगे। अब हमको क्या करना है, आगे स्पेस कुछ ज़्यादा मिल रहा है तो यहाँ से हम इस पंखुड़ी के साथ यहाँ पर भी हम इस प्रकार से एक डिज़ाइन को डाल देंगे। ऐसे ही यहाँ पर भी हम एक डिज़ाइन को डाल देंगे, ऐसे ही जैसे हमने उधर डाला है, तो ये थोड़ा सा और भी अच्छा लगने लगेगा, ठीक है। फिर हमको क्या करना है, इसमें यहाँ पर रिक्त स्थान लग रहा है तो यहाँ पर हमको एक पत्ती और बना देनी है इसकी।
इस प्रकार से। और फिर ऐसे ही सेम हमको यहाँ पर भी पत्ती इसकी बना देनी है एक। जैसा कि हमने बताया था आपको कि दोनों साइड आपको बराबर रखने हैं, जैसा एक तरफ बनाएंगे वैसा दूसरे साइड भी बनाना है। अब यहाँ पर देखो दोनों जगह जगह ज़्यादा मिल रही है, तो इस पत्ती के ऊपर हम एक और इस प्रकार से पत्ती बनाएंगे और एक पत्ती यहाँ पर भी इस प्रकार से बनाएंगे। ऐसे ही आपको यहाँ पर भी बना देना है। अब ये इतना तो फिल हो गया, ठीक है, और ये पार्ट थोड़ा रह रहा है यहाँ पर, तो इसको देख लीजिए। यहाँ पर आप ऐसे ही डिज़ाइन कर दीजिए जैसे हमने ऊपर किया है, ठीक है। एक दूसरे से मिलती हुई डिज़ाइन सब जब बनाते हैं तो आलेखन हमारा और भी बेहतर लगता है। तो इस प्रकार से आप इस आलेखन को कंप्लीट कर सकते हैं। और अगर जहाँ जहाँ स्पेस बच रहा है वहाँ वहाँ छोटी मोटी डिज़ाइन आप डाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे है तो यहाँ पर ऐसे ही डिज़ाइंस आप डाल दीजिए, थोड़ा सा एक खाली खाली सा लग रहा है, ऐसे ही यहाँ पे डाल दीजिए इस पत्ती के साथ में। अब इधर पहले से फिल है तो इधर नहीं डालेंगे हम, जहाँ जहाँ हमको खाली लग रहा है वहाँ वहाँ हम डिज़ाइंस ऐसे ही डाल सकते हैं, जैसे कि हमारा आलेखन थोड़ा सा अच्छा लगे, क्योंकि रिक्त स्थान हमको ज़्यादा लग रहा था इसमें। अब देखिए इस प्रकार बहुत ही आसान तरीके से हमने इसको कंप्लीट किया है। यदि आपको वीडियोज अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें और एक बार बनाने का प्रयास ज़रूर करें। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियोज़ अच्छी लग रही हों, अच्छी लग रही तो इन्हें अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।